कक्षा दसवीं के सभी विद्यार्थियों को सप्रेम नमस्कार। आप सभी का Saint Angels Public School की ऑनलाइन क्लास में स्वागत है। आज हम पढ़ रहे हैं रस। पिछली वीडियो में भी हमने रस पढ़ा। देखिए, हमें उम्मीद है कि आप सब स्वस्थ होंगे और प्रार्थना भी है कि आप सब लॉकडाउन का पूरी तरह से पालन कर इस महामारी को भगाने में अपना सहयोग करें। देखिए, आज हम पढ़ेंगे भयानक रस, जो रसों में सिक्स्थ रस है, छठा रस है, उसका नाम है भयानक रस। देखिए, भयानक रस से पहले हमने पढ़ा था वीर रस, रौद्र रस, और उससे पहले हमने पढ़ा था वीर रस। सबसे पहले हमने रसों में पढ़ा था, एक बार मैं पुनः रिवीजन करा देता हूँ। एक पहले हमने पढ़ा था श्रृंगार रस, जिसका स्थायी भाव रति था। दूसरा हमने पढ़ा था हास्य रस, जिसका स्थायी भाव हास। तीसरा करुण रस, जिसका स्थायी भाव शोक। श्रृंगार, हास्य, करुण, रौद्र। चौथा हमने पढ़ा रौद्र रस, जिसका स्थायी भाव क्रोध। पांचवा हमने पढ़ा वीर रस, जिसका स्थायी भाव उत्साह। छठा हम पढ़ रहे हैं आज भयानक रस, जिसका स्थायी भाव भय होगा। तो ये भयानक रस छठा रस है। हम देखेंगे इसकी डेफिनेशन के बारे में, किस तरह से इसकी उत्पत्ति होती है। देखिए, भय उत्पादक वस्तु, प्राणी या शत्रु को देखकर, भय उत्पादक माने जो भय उत्पन्न करे, भयप्रद जो भय उत्पन्न करे, भय उत्पादक वस्तु, प्राणी, शत्रु या किसी हिंसक जीव को देखकर या भयानक वाणी को सुनकर, सुनने से भय उत्पन्न होता है। सुनने से भय उत्पन्न होता है और भय उत्पन्न होने से भयानक रस की उत्पत्ति होती है। जब हम किसी भय उत्पादक या भयप्रद वस्तु को देखते हैं, प्राणी को देखते हैं, किसी जीव को देखते हैं हिंसक, या किसी अपने से बलिष्ठ को देख करके हम डर जाते हैं, या किसी की भयंकर वाणी हम गर्जना सुन लेते हैं तो हम डर जाते हैं। तो इस तरह से वाणी को सुनने से, भय उत्पन्न होने से भयानक रस की उत्पत्ति होती है। भयानक रस जो का जो भाव होता है वो स्थायी भाव उसका भय होता है। भयानक रस का स्थायी भाव भय होता है। देखिए, इस तरह से जो भय उत्पन्न करने वाली बातें सुनने अथवा उसकी कल्पना करने से मन में जो भय छा जाने से छा जाता है, उस भय जो स्थायी भाव उत्पन्न हो जाता है उसका अनुभाव, विभाव और संचारी भाव के संयोग से भयानक रस की उत्पत्ति होती है। किसी भयप्रद वस्तु, किसी भयप्रद, भयप्रद माने जो भय भय उत्पन्न करने वाली वस्तु, व्यक्ति या स्थिति का वर्णन जो मन या हृदय में भय का संचार करे, जो मन में भय का संचार करे, कैसी इस तरह की कोई स्थिति हो, कोई वस्तु हो, कोई मनुष्य हो, कोई प्राणी हो, जो जिससे भय का, जिससे हृदय में या मन में भय का संचार हो, उसे भयानक रस कहते हैं। इस प्रकार भी आप कह सकते हैं कि जहाँ व्यक्ति अथवा वस्तु को देखने के पश्चात मन में जो भय उत्पन्न होता है उसे भयानक रस कहते हैं। इस प्रकार भी आप कह सकते हैं, जहाँ व्यक्ति अथवा वस्तु को या किसी भयंकर प्राणी को या किसी भयप्रद हिंसक जीव को या शत्रु को देख, देखने के पश्चात मन में जो भय उत्पन्न होता है उसे भयानक रस कहते हैं। तो भयानक रस में देखिए, ये तो सामान्य सी डेफिनेशन है। अब आप देखेंगे कि काव्य पंक्तियों में जिन काव्य पंक्तियों को पढ़ने से ऐसा महसूस होता है कि उसमें कोई भयप्रद वाली बात है, उसमें कोई डराने वाली बात है, उसमें कोई डरने वाले कोई बात है, या उसमें भय शब्द आ रहा है, या उसमें फिर भयानक शब्द आ रहा है, या उसमें घोर शब्द आ रहा है, तो इस तरह से जिन काव्य पंक्तियों में डराने वाली बात हो, भयप्रद बात हो, भय उत्पादक वाली कोई बात हो, कोई घटना हो, किसी के डरने से कोई, किसी के रोने की कोई बात हो, घबराने की कोई बात हो, किसी काव्य पंक्तियों में, जिन भी काव्य पंक्तियों में इस तरह की बात होती है, वहाँ भयानक रस उत्पन्न होता है, वहाँ भयानक रस विद्यमान रहता है। इसके अब भयानक रस के हम कुछ तत्व देख लेते हैं। देखिए, भयानक रस का जो स्थायी भाव होता है वो भय होता है। भयानक रस का स्थायी भाव क्या होता है? भय होता है। दूसरा है देखिए आश्रय। आश्रय वह होता है जिस व्यक्ति के अंदर भय उत्पन्न होता है, तो यानी आश्रय वह हुआ जो भयभीत व्यक्ति है, जो डर गया व्यक्ति, जो डरा हुआ है, जिसके अंदर भय स्थायी भाव उत्पन्न हुआ है, वह आश्रय है। विषय, विषय कहते हैं जिसके कारण भय उत्पन्न हुआ, यानी उस, वो भयावह वस्तु उसने देख ली, या वो भयावह प्राणी देखा, या वो डरावनी स्थिति का उसने अवलोकन किया, तो जो भयावह वस्तु है, डरावना कोई स्थिति है वहाँ पर, तो वो जो है वो विषय होते हैं। आगे है उद्दीपन। उद्दीपन देखिए क्या होता है, जो भय को और बढ़ाए, जो भाव को बढ़ाता है, यानी जो भय का जो भाव आश्रय के मन में उत्पन्न हुआ है उसको और अधिक तीव्र करे। जैसे भयावह वस्तु का विकराल रूप, या उसकी कोई गर्जना, या उसकी जो है खूंखार कोई हिंसक प्राणी है, उसकी एक तरफ से खाने के लिए, मारने के लिए सामने कोशिश करना एक तरह से, या आश्रय की तरफ दौड़ना, है ना, तो इस तरह से, या भयानक कोई जंगल है, या अंधेरे, वहाँ जंगल तो है ही, साथ में अंधेरी रात हो गई है, तो इन चीज़ों से जो भाव, भय का जो भाव आश्रय के मन में उत्पन्न हुआ है, उसमें और अधिक उद्दीप उद्दीपन आ जाएगा, वह और अधिक तीव्र हो जाता है। तो उद्दीपन में जो है वो भया भयावह वस्तु का विकराल रूप, खूंखार प्राणी की चेष्टाएं, कोशिशें, या भयानक जंगल, या अंधेरी रात, या फिर और स्थिति के अनुसार और भी उद्दीप उद्दीप्त करने वाले तत्व हो सकते हैं। तो इसके बाद देखिए, इसके बाद आता है उद्दीपन के बाद आता है अनुभाव। अनुभाव में देखिए, अनुभाव का अर्थ होता है जो प्रतिक्रियाएं होती हैं, यानी आश्चर्य की जो प्रतिक्रियाएं हैं, जैसे कंप माने कांपना, यानी भाई डर लगेगा तो कांपेगा तो है ही, तो कंप कांपना, रोमांच, सांस फूलना, भागना, एकदम से आश्चर्यचकित होना, या पसीना आना, या फिर तुरंत अपने मरने के भाव मन में आने कि भाई आज तो मैं गया, या आज तो मेरे जो है मैंने शेर देख लिया, आपको कोई शेर जंगल में मिल गया तो आप जो है एकदम से डर गए, तो आपके मन में भय का भाव जो है वो जागृत हो गया। तो आपके मन में तरह तरह के विचार आएंगे कि भाई मैं अब क्या करूं, या आप भागेंगे वहाँ से, या आप किसी वृक्ष पर चढ़ेंगे, जो भी आपकी प्रतिक्रियाएं होगी वो अनुभाव के अंदर आती हैं। और जो मन में तरह तरह के प्रशंस जो उठते हैं, शंका, आवेग, त्रास, ये संचारी भाव होते हैं। तो इस तरह से हमने भयानक रस पढ़ा। अब हम आगे भयानक रस के उदाहरण देखेंगे।